पहला क्वेश्चन है कि during mid fetal life the primary source of blood cell is the, यानी कि मिड फीटल का प्राइमरी ब्लड सोर्स क्या होता है? ऑप्शन है बोन मेरो या स्प्लीन या लैम्फ नोड या लिवर। क्वेश्चन बोल रहा है कि during mid fetal life the primary source of blood cells, ये जब मिड फीटल होता है तो उसका प्राइमरी सोर्स, ब्लड का प्राइमरी सोर्स क्या होता है? तो दोस्तों उस टाइम वो लीवर से जो ब्लड होता है उसको शरीर में जाता है। जब कोई भी फिटल या कोई भी छोटा बच्चा अगर गर्भाशय में अगर होता है तो लीवर द्वारा उसको ब्लड वगैरह मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the most common type of protein found in the cell membrane. Cell membrane में ऐसा कौन सा कॉमन टाइप का जो प्रोटीन है जो कि हमेशा पाया जाता है? ऑप्शन है लाइपोप्रोटीन या मुकोप्रोटीन या ग्लाइकोप्रोटीन या न्यूक्लियोप्रोटीन। तो जो सेल मेम्ब्रेन होता है उसमें मोस्ट कॉमनली टाइप का, यानी कि प्रायतः ये पाया ही जाता है, वह होता है ग्लाइकोप्रोटीन। जो ग्लाइकोप्रोटीन नाम का जो प्रोटीन होता है वो मुख्यतः सेम मेम, सेल मेम्ब्रेन में वह पाया ही जाता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन होगा हमारा वो तीन नंबर का करेक्ट हो जाएगा। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the distribution of normal H B in adult. Adult patient में जो हमारा शरीर में टोटल हीमोग्लोबिन होता है उसका डिस्ट्रीब्यूशन रेट कैसा होता है, कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं? तो मैं बता दूं, सबसे पहले तो जो भी एडल्ट व्यक्ति होते हैं उसमें 95% परसेंट एच बी ए पाया जाता है और उसमें थ्री से फाइव परसेंट तक एच बी ए टू पाया जाता है और वन टू टू परसेंट तक एच बी एफ यानी कि फीटल पाया जाता है। जो ये फीटल एच बी होता है दोस्तों ये छोटे बच्चों में होता है। जो एच बी ए टू होता है वो जिनको ब्लड लॉस हो रहा या थैलेसीमिया हो रहा या मेगालोब्लास्टिक एनीमिया होता है उनमें एच बी ए टू होता है। और जो स्वस्थ व्यक्ति होता है जिसमें 95 परसेंट एच बी ए पाया जाता है, यानी कि जो हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन होता है वो एच बी ए होता है। तो ऑप्शन हमारा दूसरा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following would correlate with the excellent E S R value. तो ऑप्शन हमारे यहाँ पे चार दिया हुआ है। तो जो ई एस आर वैल्यू होता है दोस्तों वो किससे कोरिलेट करेंगे? अगर आपका ई एस आर अगर हायर साइड में अगर आ रहा है, रिपोर्ट अब नॉर्मल है, तो आप कभी भी वहाँ पे आप देख सकते हो इन्फ्लामेशन से हमको कोरिलेट करना चाहिए कि अगर व्यक्ति को किसी तरह का इन्फ्लामेशन है तो उसका ई एस आर के जो वैल्यू होता है वो हाई हो जाता है, नॉर्मल से ज़्यादा हो जाता है इन्फ्लामेशन की वजह से। तो ऑप्शन हमारा चार करेक्ट हो जाएगा।